हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माई चैनल, मेरा नाम डॉक्टर सोनी प्रियंका है और आज की वीडियो में हम बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक, टिप्स टू मैनेज हाइपोथारडिज्म के बारे में बात करने बाते हैं आज हम लोग सिखेंगे कि हम अपने हाइपोथारडिज्म को कैसे मैनेज करें और आपको या आपके फैमिली या फ्रेंड्स में किसी को भी हाइपोथारडिज्म है तो आप ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा तो कि आज की वीडियो में हम लोग इंपोर्टेंट टिप्स करेंगे जिससे आपको अपने हाइपोथारडिज्म को डील करने में काफिर हेल्प मिलेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तीप नमबर वन ये सुनिचित करें कि आप अपनी थाइरवाइड की दवाईया डॉक्टर के सलाह के अनुसार लेगे हाइपोथारडिज्म में था थाइरवाइड हॉर्मोन रिप्लेस्मेंट थेरपी देते हैं और इसलिए आपको डेली ये दवाईया लेनी चाहिए और इसे समय से लेना बहुत आवस्यक है ये दवाईया खाली पेट लेनी चाहिए टिप नमबर टू संतुलीत अहार लेने पे ध्यान दे एक नुट्रिसियस डाइट आपके थाइरवाइड फंक्शन को प्रभावित करता है आप अपनी डाइट में आयोडीन रिच फूट्स जैसे की सीफूट, डेरी प्रोड़क्स और आयोड़ाइड साल्ट को संफ्लावर सीड्स इस्त्यादी सामिल कर सकते हैं साथ ही आपको यह ध्यान रखना है कि आपकी फूट की कैलोरी ज्यादा नहीं हो आप हाई कैलोरी फूट लेने से बचे क्योंकि इससे आपका वजन जल्दी बढ़ सकता है और कुछ चीजे आपको थाइड में एवाइड क टिप नमबर त्री नियमित रूप से वयाम करें और फिजिकली एक्टिव रहें इससे आपको वेट मैनेजमेट में काफी हेल्प मिलेगा और साथी आपका मेटा बॉल्स भी इंप्रूब हो आपको डेली कम से कम 30 मिनट एक्सरसाइज करना चाहिए अगर आप करें टिप नमबर फोर आप स्ट्रेस मैनेज करना सीखे तनाव में हाइपो थायडिंज के सिम्टम बढ़ जाते हैं यह आपके थायरोड हर्मोन के फंक्सन को भी प्रावावीत करता है इसलिए आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक सीखनी चाहिए जैसे कि डीब एक वीडियो बनाई हैं आप उसे भी देख सकते हैं इसका लिंक मैंने डिस्क्रेशन में दे दिया टिप नंबर फाइब आप सुनिस्चित करें कि आप पर्याप नींद ले रहे हैं अच्छी नींद आपके स्वास्त के लिए बहुत महत्पूर्ण है यह आपको थायरोड हर्मोन को रेगुलेट करने में भी हेल्प करती है आप प्रती दीन साथ से आठ घंटे की नींद ले और सोने से एक घंटा पहले स्क्रीन देखना बंद कर दे 10 से 11 बज़े के बीच में सोने चले जाए इससे आप अच्छा मरसूस करेंगे और आपका थायरोड फंक्शन भी इंपूर्व होगा टिप नंबर सिक्स नियमी तुरूब से थायरोड लेवल की जांच कराते रहे और नियमी तुरूब से अपने डॉक्तर के सलाह में रहे आपको कोई भी ने सिम्टम डेवलप हो रहे हैं या पुराने सिम्टम में कोई change आ रहे है तो ये अपने डॉक्टर से अवर से discuss करे औ और अगर आपको कोई medication को change करने की जोरत होती है तो वो change करेंगे और आप ये ensure हो जाएंगे कि आपकी medication सही है या उसमें कुछ modification करने की need है तो ये थे हमारे 6 important tips चलिए अब जल्दी से इसे summarize कर लेते हैं टिप नमबर वन था अपने treatment को अच्छे से follow करें थेवाइट की दवाया टाइम से लें सेकेंड टिप था balance diet लें अपने diet में iodine और selenium rich food को include करें और vitrogens को avoid करें high calorie food लेने से बचें थर्ड था exercise and physical activity नियमित रूप से वयाम करें डेली 30 minutes exercise and physical activity करें 4th stress management अपने stress को manage करना सीखें 5th था प्रयाप्त नींद लें और last था समय समय पे regular thyroid की जांच कराते रहें आज के वीडियो के लिए इतना ही हर इंसान के बॉड़ी अलग अलग होती है इसलिए आपको डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और साथ साथ इस tips को भी पॉलो कर दी चाहिए और thyroid में diet का important role होता है इसलिए आप personalized diet plan बनवा सकते हैं और especially जब आप overweight हो गया है या obese हो गया है thyroid के कारण thyroid में weight loss possible है और इसके लिए आप हमारी website nowmyhealth.com पे visit कर सकते हैं और मुझे contact कर सकते हैं इसका link मैंने description में दे दिया है और आपको ये video informative लगी है तो इसे like और share करें और ऐसी ही स्वास संबंधी जानकारी के लिए मेरे चैनल को subscribe कर ले till then be healthy and be happy